श्री नाज्य गुरुजी को अलगादेश, माभगवती को अलगादेश, रांची वाले भैरब बाबा को अलगादेश रोज एक या दो हमारे मित्र इस अरजी को लेकर आते हैं कि कहीं न कहीं उनकी किस्मत बंद गई है जो आने वाला व्यापार होता है, जो आने वाला पैसा होता है, वो भी रुख जाता है और फिर ऐसे मित्र आते हैं, जिनका धन किसी ने रोक रखा हो, जिनका धन कोई वापस ना कर रहा हो आज का वीडियो ऐसे ही लोगों के लिए है आपको अगर लगता है कि आपका धन आना चाहिए, लेकिन वो आ नहीं रहा है वो किसी व्यक्ति के चलते हो, वो किसी परीश्थिति के चलते हो, या वो भागय के चलते हो इन तीनों कारणों से अगर आपका पैसा रुका हुआ है, तो अथर्व वेद में आपके लिए बहुत ही आसान सा उपाय दिया हुआ है तंत्र का उपाय या तंत्र का जो टोटका होता है वो जो normal टोटका होता है उससे अलग होता है तो जब इसको आप करोगे तो थोड़ी तो technicalities होती है और थोड़ा ग्यान होना ज़रूरी होता है कैसे करेंगे इसका उपाए सबसे पहले भोजपत्र लेगे ठीक है square shape का भोजपत्र और वैसा हमें चाहिए 48 भोजपत्र उसके बाद उस भोजपत्र पे हम लोग जो नवग्रा है उसका नवग्रा मंडल बनाएंगे ठीक है नवग्रा मंडल कैसे बनता है तो नौ घर बनाए जाते हैं ठीक है और नौ घर के उपर जो है अलग अलग ग्रहों के मतलब हरे घर में जैसे पहले घर में आप बुद्ध का नाम लिखते हैं दूसरे घर में आप शुक्र लिखते हैं तीसरे घर में चंद्र लिखते हैं ठीक है फिर दूसरे लाइन में आज़े मतलब तीन कॉलम है और तीन रो है ठीक है तो सबसे उपर वाली लाइन में आपने पहले बुद्ध लिखा फिर शुक्र लिखा फिर चंद्र लिखा उसके नीचे आप लिखेंगे ब्रसपती, सूर्य और पृत्वी ठीक है और सबसे नीचे वाली ये मध्धे वाला लाइन था मध्धे लाइन में ब्रसपती, सूर्य और पृत्वी और सबसे नीचे वाला जो लाइन है उसमें आप आ जाईए तो पहले घर में आप लिखेंगे राहू, दूसरे में केतू, और जो नौवा घर है उसमें आप लिखेंगे सूरिया, ठीक है, तो नौ बॉक्सेस बनाया आपने, हर एक पत्ते पे, हर एक 48 पत्ते पे नौ बॉक्स बनाया, पहले घर में आप लिखेंगा सोम, दूसरे में तीसरे में बुद्ध, चौथवे में गुरू, पांचवे में शुक्र, छठे में सनी, साथवे में राहू, आठवे में केतु और नौवे में सूर्या, ठीक है? इसके बाद जो अगला विधान आपको करना है कि इसके उपर नौ धान रखना है, तो नौ तरीके के धान होते है इसमें वीट रखा जाता है सूर्य के लिए, चावल रखा जाता है चद्रमा के लिए, दूरल रखा जाता है, फिर हरा चना रखा जाता है, लाल चना रखा जाता है, सफेद चना रखा जाता है, थोड़ा सा सरसो रखा जाता है, ठीक है? काला चना रखा जाता है, और एक घ ग्राम बोलेंगे किसी को कि नव धन्ने मुझे दे दिए तो आपको दे देंगे ठीक है यह जो सारी प्रक्रिया आपको करनी है यह किसी नदी के तीर पर करनी है तो नदी के तीर पर बैठ जाएंगे 48 भोजपत्र लेंगे उस पर 48 मंडल बनाएंगे मंडल आप लाल कलम से भी बना सकते हैं और चाहे तो आप केसर से भी बना सकते हैं दोनों की छूट है लाल दवात पेरे कहने कारता उसके बाद 48 जो अपने यंत्र बनाया उसके उपर नवधान को रखेंगे ठीक है और उसका 48 प्रदक्षिना करेंगे फिर उसी संख्या में आप उसको प्रणाम करेंगे ठीक है इतना करने के बाद उसके सामने एक हम लोगों को दीपक जलाना है दीपक में तीन तरह का तेल होता है तो आप सरसो रख सकते हैं चमेली रख सकते हैं और तिल का तेल रख सकते हैं ऐसे ती जब आपने 48 बार उसको प्रणाम कर लिया, तो जो भी जितनी सामगरी है, सब को मन में ये संकल्प करते हुए, कि मेरा जो भी डूबा हुआ पैसा है, मेरा जो भी रुका हुआ पैसा है, वो वापस आ जाए, ऐसा सोच कर सामगरी को जल में विसरजित कर दीजिए, तो वो धन वापस आ जाता है, वो किसी भी मार्ग से रुका हुआ, इस साधना को अगर आप ग्रहन काल में, जैसे अभी तीन ग्रहन काल आ रहे हैं, दो चंद्र ग्रहन और एक सूरी ग्रहन, उस काल में करेंगे, तो आपको ज़ादा से ज़ादा लाब होगा, आज एक ऐसी साधना के बारे में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, जो बहुत ही गुप्त है, भाशा और साबर मंत्र के लोकल भाशा में होने के कारण, बहुत सारी साधनाएं गुप्त हो गई, विलुप्त हो गई, जो साधनाओ का प्रचलन दक्षिन में शुरू हुआ, वो दक्षिन में ही रह गया, जिन साधनाओ का प्रचलन नौर्थीष्ट में रहा, वो नौर्थीष्ट का होके रह गया, जिन साधनाओ का प्रचलन गुजरात महरास्टर में था, वो वहीं पर बस गया, क्योंकि इंडों में विभाजित हुआ भाशा के चलते और कभी भी किसी ने ये प्रयास नहीं किया कि दूसरी भाशाओं का तंत्र को समझा जाए इसमें एक छोटा सा मैं प्रयोग कर रहा था तो मेरे सामने एक बहुती गुप्त तंत्र आया और मैंने सोचा कि ये आप सब लोगों के लाप्त्रद होगा एक साउथ इंडिया की भाशा में ये तंत्र और इसका जो यंत्र है वो मुझे मिला और मेरा चोटा भाई है वहाँ पर गुरु भाई उसने मुझे मदद किया इसको समझने में इसकी भाशा को समझने में इसका प्रयोग करने में तो आज यही तंत्र मै आप लोगों को समझाओंगा और जिनका जिनका मूल धन और हग का पैसा कहीं फसा हुआ है तो वो इस तांत्रिक प्रयोग का प्रयोग करके उस धन को वापस ला सकते हैं पहले दो चीज़ समझनी है कि आप लोगों का पैसा फसता क्यों है पैसा फसने के पीछे सबसे बड़ा जो कारण होता है वो होता है कार्मिक कनेक्शन का मतलब आपने कुछ न कुछ अगले से रिन ले करके अगर इस जनम में नहीं तो किसी और जनम में उसका रिन चुकाया न नहीं है या किसी काम पे जब आपका पैसा फसता है ऐसी स्थिति में आपको यह देखना है कि क्या उस कर्म को आप अपने आने वाले जीवन में लेना चाहते हैं अगर लेना चाहते हैं या इस जीवन में बिना उस रिन के भुगतान का आपका जीवन यापन मुश्किल है त तो मैंने आप लोगों को बताया था कि दुर्गा शप्षती को अगर बिना विधान का पढ़ा जाए तो वो मारकंडे पुरान है मतलब मारकंडे जी ने जो माभगवती देवी दुर्गा की कथावाची है वो वही है लेकिन अगर उसको तरीके से जो क्रम है जिस तरीके से उसको पढ़ना है वैसे पढ़ा जाए तो दुर्गा शप्षती जो है एक पूरा मंत्र है तो इस मंत्र के कई प्रयोग है और उसी में से एक प्रयोग है ये जो किसी के पास आपका अगर धन फ़स जाए तो वो धन को निकालने का प्रयोग इसके लिए क्या-क्या समगरी चाहिए होती है इसके लिए देखो इसको कहते है दनिका वशिकरन तंत्र ठीक है इसके लिए आपको चाहिए गोरोचन अच्छा गोरोचन जब मैं बोल रहा हूँ तो यह याद रखना कि गोरोचन दो प्रकार का होता है गोरोचन एक सफेद होता है और एक लाल होता है कहा जाता है लाल गाय से लाल निकलता है तो जो लाल गोरोचन होता है वो प्रयोग होता है मारन मोहन उचाटन वशिकरन में और जो सफेद गोरोचन होता है उसका प्रयोग गनपती अत्यादी की पूजा में किया जाता है तो हम में प्रयोग करना है गोरोचन जो कि लाल हूँ लाल का इसे निकला हो शुद्ध कुमकुम चाहिए आपको ठीक है एक भोजपत्र लगेगा चमेली का एक डंठल तोड़ लाईए और उससे एक कलम बनाईए ठीक है और उसके बाद गोरोचन और कुमकुम को जल से मिला लीजिए और उसके बाद जो आपके स्क्रीन पर अभी यंत्र आ रहा है इस यंत्र को आप बनाएंगे ठीक है बहुत ही दुरला भी यंत्र है यह तो जब आप इस यंद्र को देखेगा तो आप देखेगा सबसे बाहर में एक औरेंज पटी है इस औरेंज पटी पे रिम लिखा हुआ है आपको टोटल 34 बार इस पटी पे रिम लिखना है मतलब चारो तरफ इस पटी के इस पटी के अंदर इसके बाहर नहीं इसके अंदर आपको 34 बार रिम लिखना है थीक है जो अंदर की पटी है मतलब वो जो सटकोन जो बना हुआ है छे कोनों का जो तारा बना हुआ है उसके हर कोने के अंदर मतलब हर घर में क्लिम लिखेंगे और ठीक उसके बाहर जो एल्टरनेट खाली जगा होगी वहाँ पर आप क्लिम लिखेंगे मतलब क्लिम टोटल आप बारा बार लिखेंगे और जो बीच में स्थान है वहाँ पर उस व्यक्ति का नाम लिखेंगे जिसने आपका धन लिया हुआ है या फिर जिसको आपको धन देना है जिसको प्रभावित करके आपका धन आपको वापस मिल जाएगा तो यह हो गया यंत्र बनाने का विधान ऐसा जब आप यंत्र बना लेंगे तो इस यंत्र को अपने पूजा स को करना है और साथ दिन तक दुर्गा शब्षती का विधियनुसार पाठ करना है जिनको दुर्गा शब्षती का विधियनुसार पाठ ना आता हो वो किसी पंडित को या किसी तांत्रिक को बुलाए और उसके बाद साथ दिन दुर्गा शब्षती का पाठ कराए साथ दिन के पाट के बाद इसका दशान सवन होगा, दशान सवन का मतलब क्या होगा? दुर्गा शप्षती आपने अगर किया तो उसका दशान सवन कैसे करेंगे? तो उसका दशान सवन होता है, एक हजार आठ बार नवारन मंत्र से आप आहूती देंगे, ठीक है? नवारन मं मैंने बता रखता है तो 108 बार उससे आहूती देंगे उसके बाद किसी कुमारी कन्या को जो की आपके अपने परिवार की हो किसी दूसरे के परिवार के अगने को भोजन कराते हैं तो यह पूरे यग्य का प्रभाव उस कन्या के परिवार के पास चला जाएगा इसलिए आपको अपने घर की किसी कुवारी कन्या को भोजन कराना है और वस्तरादी देना है जैसे कि कुवारी पूजन में होता है इतना करने के बाद इस यंत्र को आप आठवे दिं उठाएंगे इसको सोने या चान्दी के ताबीज में इसको डाल करके और उसके बाद इसको गले में धारन करेंगे इस साथ दिन के क्रिया को करने से जो व्यक्ति आपके धन को देने के बारे में सोच भी नहीं रहा है, वो सामने से आकर आपको धन देके जाएगा, इस पूरे विधान की यही सबसे बड़ी उपलब्दी है, कि इस विधान को करने से आपको फिर कभी भी उस व्यक्ति को पाईसे के लिए नहीं बोलना पड़ेगा, वो व्य एक विद्या है जो कि भगवती देवी दुर्गा के प्रभाव से इस तंत्र को करने से आपका जो भी धन है जो भी फसा हुआ धन है वो आपको वापस मिल जाता है इसके अलावा इसी पद्दती में दुष्ट मोहनियंत्र होता है ठीक है तो मान के चलिए आप कहीं कोई काम कर ने जा रहा है ठीक है या फिर आपके घर में या फिर आपके ऑफिस में कोई ऐसा व्यक्ति है जो कि आपके किसी काम को होने नहीं देता है आपके हर काम में अर्चन देता है और उसके पीछे अगर कोई कारण ना हो तो उसके लिए एक दुष्ट मोहनियंत्र है तो उसका जिसमें मंत्र नहीं होता मनुभावी मंत्र के रूप में काम करता है वो मैं आपको जल दूँगा ये उन सभी लोगों के लिए जुनोंने बहुत बार मुझे लिखा था कि ऐसी कोई साधना दीजे जिससे की मेरा पैसा फसा हुआ मिल जाए तो आप लोग सभी ये साधना कीज है जैसे मैंने पहले भी आप लोगों को कहा कि इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि क्या वो पैसा आपके किसी कर्म के चलते रुखा हुआ है क्या वो पैसा आपके लिए इत्ता जरूरी है कि इस जनम में उस कर्म को ना भोग के आप अगले जनम में उस कर्म को भोगना चा मैंने इसको टेस्ट किया है तब फिर आप लोगों को दे रहा हूँ आज के लिए इत्ता ही जो नया अगस्त का साधना ग्रूप है वो चालू हो चुका है तो अब आप में से जो भी जुड़ेंगे वो सितंबर के साधना ग्रूप में जुड़ेंगे साधना शिविर होने जा रहा है अगस्त के 22 और 23 तारीकों शिप्पूरी मद्यप्रदेश में जिसको एन्रोल होना है वो वेबसाइट पर जाए और एन्रोल्मेंट कर लें अगले महिने यानि सितंबर में यही साधना शिविर पूने में लगेगा तो जिसको पूने के लिए इसके लिए भी ओप्शन है वेबसाइट में तो आप अगस्त और सितंबर में साधना शिविर आना चाहते रहें और नो में अ इंडेक्शं सबसाड़ कान्य नमकान extrusion आज के लिए इतने ही आप सभी को माभगवती का आशिरवाद मिलते रहे आप सब धनधन्य से परिपून रहे हैं, एसा मैरे मेरे कामना और माभगवती से प्रातना है। जिनको साधना का जो बेसिक मंत्र होता है जैसे आसन बंधन है अब यह सब साधना इंको सीखनी है वो मेरे पेड़ बेसिक रुप से जुड़ सकते है नंबर है 942-88585 इनको मुझे अपॉइंटमेंट लेना है वो मेरा वेबसाइट है www.aghurtantrahas.exy.gov उस पर अपॉइंटमें कर जाएगे उसको इंस्टाउल कीए अर्वो दिनना क्या एक अट से एंफोर ऐगा है कि आप लाएगा एक अप्सक्रम है अचिलिए आप सभी को आदेश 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 आदराफ आदेश